पिंगना हर्ता श्री गणेशा, श्री गणेशा, श्री गणेशा मात्र एक बालक ये है देव सेना भीरो देवताओं ने सेना के रूप में एक बालक को भीजा है मात्र बालक ही नहीं विलिन करता भी बन सकते हैं गणेश नमारे मार्ग में ये बालक करेगा हमसे युद एक और बालक हाँ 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 प्रस ले प्रस लेताओं सुपा हाँ जर झालक अड़स्वार जुच्छ बालक करेए हो लेए हाँ झाल झाल महराज अंध्यकासुर की सभी देव मुझसे युद्ध करने के लिए इकत्रित हुए है तो मैं भी उने इसका पुर्सोर प्रतियुत्तर दूँगा श्रिष्टी के आरंभ से ही अच्छाई और बुराई दोनों के मद्य एक संघर्ष चला रहा है बुरी शक्तियां प्रबल होकर बार बार अपना मुख उठाती रही है अच्छाई को नश्ट कर श्रिष्टी को लीलने का प्रयास करती रही है किन्तु ऐसे अंदकार भरे समय में भी आशा की जोती सदैव प्रजवलित होती है अच्छाई का साथ देने के लिए दिव ये शक्तियां सदैव जागरित हो उठती है और सर्वत्र च्छाई बुराई पर अच्छाई की विजय होती है श्रिष्टी में धर्म, मर्यादा का वर्चस्व पुनाय स्थापित होता है यही होता आया है और यही होता रहेगा मैंने इसी लिए आप सभी को यहां आने का अनुरोद किया क्योंकि आसुरी दुष्टता ने पुना अच्छाई की शुबता को चुनाती दी है समय का चक्रव हमारे साथ है हम अधिक शक्तिशाली है उन देवताओं से और इस बार उन असुरों को विश्वास है कि वो हमसे अधिक शक्तिशाली है किन्तु हम मिलकर युद्ध करेंगे पराजित करेंगे हम इन असुरों को असुरों की प्रतेक पराज है का नतिशोद लेने का अपसर है हमारे पास सत्य है धर्म है बुद्धी और दूर दर्शिता के सागर प्रम्हांड के शिल्पकार विश्व कर्माजी साहस शक्ती और रणनीती में कुशल देव सेना पती मेरे जेश्ट भ्राता कुमार कार्थिके और उचित मार्ग दर्शन के लिए ज्यान सिंदू गुरु व्रेस्पती का साथ प्राप्त है हमें महा गुरु शुक्रा चारिका मार्ग दर्शन प्राप्त है मुझे मेरे युवायवं शक्तिशाली मंत्रिकर दुर्यो धन हम देवताओं के पास अमरित है और हम ही उनके वास्तिविक रक्षक भी है कि हमारा कर्तव्य और दायत्व है कि हम किसी भी अयोग्य और कुपात्र के हाथे में उसे जाने ना दें क्योंकि अमरित केवल श्रिष्टी और जगत के कल्यान के लिए ही है संजीव निविद्या है अमारे गुरुदेव के पास मित संजीव निविद्या से हम असुर्पुना जीवित हो सकते हैं सदा के समान इस बार भी अच्छाई की ही विजय होगी और बुराई की पराज आज प्रतम बुराई भरी पड़ेगी अच्छाई पर आज आप सभी त्रिदेवों के समक्ष उपस्थित हैं योध्धा स्रिजन करता पालन करता है वो उनके दीवी प्रकाश और दीव्य शक्ती की सहायता से विजय होंगे हम अनेको असुर आज आज और गए हैं किन्तु आज मैं हम्द का असुर असुर सेन्झा का अन्धैत्रित्व कर लहा हूं और सभी देव्य शक्तियों के साथ मैं भी हूं आपके साथ प्रथम पूज्य शुबता का विग्न हरता और दुष्टों के लिए विग्न करता मेरा प्रमदेव का वर्धान प्राप्दे मुझे समय आ गया है असुनों को नष्ट कर माता लक्षमी को पुना वैकुंड ले जाने का श्री को उनकी उचित स्थान पर लोटाने का मराज अ्धकासूर की अइब अधकासूर की मराय अंधकासूर की मराय अंधकासूर की आइब देवता यहां तक आ गए है हमसे युद्धकर्श्री को लोटाने के लिए किंतु अंदक ने उन्हें अपने छल से बंदक बनाया है उन्हें हमसे छीन कर कोई नहीं ले जा सकता पराज अंधकासुर की जाए धर्म की जाए प्रदम पूजी श्री गनेश जी अब उचित समय आगया है हमें प्रतिक्षा नहीं आकरमन करना जाए हागनेश जी देव से ना तैयार उच्छाहित बसा पादेश दीची रुकिये कृप्या रुक जाएं आग सभी अपनी उत्तेजिना में विवेक होकर नहीं सैयम और धैरिय से उचित योजना के साथ युद्ध करेंगे हम मैं गणेश से सहमत हूँ युद्ध अवश्य करेंगे हम जिन्तों उच्यत रणनीती की रचना के पाद यह यह उस रत पर अरुड होकर कौन आ रहा है कहीं अंधकासुर का कोई दूद्ध तो नहीं है नहीं कार्दिके यह अंधकास और का दूत नहीं यह मेरा प्रियभग प्रहलाद है मेरे प्रभू, मेरे नाराया इस भक्त का नमन स्विकार करें प्रणाम प्रभू प्रभू, यहां जो भी घटित हो रहा है उसके लिए मैं क्षमा मांता हूँ नहीं प्रहलाद, इसमें तुभारा कोई दोश नहीं प्रभू, मेरी पेड़ा का कारण है कि भक्ती को आधार बना कर मेरे ही कुल के असुर्ने मेरे ही आराध्य के सहभागी नहीं समस्त संसार की कल्यान कारिनी ओर्जा रूपी देवी लक्षमी को यहां बंदी बना लिया है प्रभू वस्तुष्ट अंधकासुर कोप उसके अपरात का दंड देने आये हैं हम यहां दंड का भागी है अंधकासुर और नारायन का कोप उसे अवश्य ही भस्म कर देगा यह मैं भली भांती जानता हूँ किन्तु वो मेरे कुल का है इसलिए मैं आपसे विनती करता हूँ प्रभू युद्ध से पूर्व उससे एक बार संधी संभाद कर लें संभव है उसकी ब्रष्ट बुद्धी उचित मार्ग पर आ जाए यह सर्वनाशी युद्ध टल जाए अंधकासुर का कृत्य शमायोगी नहीं है प्रहलाजी इसलिए युद्ध तो होकर ही रहेगा संधी वारता का समय आप बीच चुका है भाया युद्ध सदैव सर्वनाश का कारण बनता है अनेको निर्दोस जीवन नश्ट हो जाते हैं युद्ध में इसलिए शांती की अंतिम संभावना तक हमें युद्ध का विचार नहीं करना चाहिए युद्ध सदैव अंतिम उपाई ही होना चाहिए हमें एक बार अंधकासुर को समझाने का प्रयत्न करना चाहिए संभव है वो माता को वचन मुक्त करने के लिए तयार हो जाएं किन्तु हम देवता तो नैतिकता और धर्म के अनुसार ही आचरन करते हैं सूर्यदेव किसी अन्य की कुठिलता के कारण हम नीती और धर्म पर आधारित अपना व्याभार नहीं त्याग सकते किन्तु स्री गनेश जी मैं गनेश से सहमत हूँ युद्ध रोकने का हर संभव प्रयास करना चाहिए हमें अंधका सूर को समझा कर उसे माता लक्षमी को लोटाने के लिए प्रिरित करना चाहिए कि तो उससे संभात करने कौन जाएगा मैं जाओंगा इंद्रदेव पुत्रकार्तिके तुमारे द्रड़े एवं स्पष्ट संभात से अंधका सूर के समझने की संभावना शीन है पुत्र गणेश चत्राई से शब्दों का चायन करेगा जिन पर वो विचार भी कर चुका होगा कदाचित इस समय उसका जाना ही उचित होगा पुत्र गणेश वो अंधका सूर है अनीती और अधर्म के अंकारी अंधकार में डूबा हुआ तुम शान्ती वारता करोगे किन्तु वो तुम्हें हानी पहुंचाने का प्रियत्म में कर सकता है पिताश्री मामा जी रूपा जी भैया और देवगण जब आप सभी का आशीश प्राप्थ है मुझे तो कोई हाने कहा हो सकती है मुझे ब्राता गनेश इसे साथ रखो यदि तुम पर कोई भी संकट आए तो इसकी ध्वानी से मुझे सूचित करने मैं तुम्हारी सहायता के लिए प्रस्तुत हो जाऊंगा मां आप भी मुझे आश्रवात देने के लिए यहां होती तुम्हें धन्य हो जाता मुशक जी चलिए मां आप भी मुझे आश्रवात देने के लिए यहां होती तुम्हें धन्य हो जाता असुर्य शक्ति पुना जागरत होने वाली शक्ति के बाद आप श्री भी दूर होने वाली देवास व संधाम छिणने वाला जाओ मेरा आश्रवात तुम्हारे साथ मां आप सदर मेरे साथ हैं किन्तु यदि आज प्रत्यक्ष रूप में होती तुम्हें आनंदित हो जाता जिस प्रकार तुम मेरा स्मरन करते हूं पुत्र विश्वास रखो उसी प्रकार मैं भी हूँ तुम्हारे साथ मां प्रणाम मां रुको पुत्र तुम्हें कत्यान महित्पून कारे के लिए जा रहे हूं इसलिए तुम्हारा अपने बाहन मूशक से नीचे उतरना अनुचित होगा पुत्र तुम आश्वास्त रहों मैं तुमसे दूर होकर भी तुमसे दूर नहीं हूँ प्रणाम मा आपका ये पुत्र आपके दर्शन पाकर कृथार धूँ कल्यान हो पुत्र तुम्हें देखकर मुझे भी अपार सुक का अनुभव हो रहा है मुझे ग्याद था मा आप मुझे आश्रवाद देने अवश्य आएंगी पुत्र, मेरा पुत्र तु स्वेम शुप्ता का प्रतीत है किन्तु महत पूर कार्य की यात्रा के पूर तहीं शक्कर का सेवन मंगलकारी होता है कि मेरा आश्रवाद है कि तुम अपने उद्देश में अवश्य सफलता प्राप्त कर। पुत्र, इस रक्षा सूत्र के रूप में मैं सदेव तुम्हारे साथ रहूं विजय भवा प्रणाम मा धन्य वादमा मुशर जी चलिए यह हमारी तरफ आने का दुस्ता हस कौन कर रहा है रुको तुमने सुना नहीं, मैंने कहा रुको शत्रू शिविर से आये हुए शत्रू हो तुम, यह तर नहीं जा सकते तुम अंतिम चताबने दे रहा हूं तुम्हें, रुक जाओ आप बढ़ते रहें, मुशर जी वो असूर प्रहरी, आक्रमट करने वाले हैं गणेश पर हमने तो पहले ही कहा था, यह समवात का विचारी व्यर्थ है कौन हो तुम और क्या चाहते हो? शान्ती देखो मुझे, क्या कोई शस्त्र है मेरे पास? आपने अपने बान मुझ पर साथ रखे हैं, किन्तु मैंने आक्रामक मुद्रा धारन की तो इस पश्ठ है न, मैं मात्र शान्ती का इच्छुक हूं मैं आपके महराज अंधकासुर के साथ शान्ती वारता करने आया हूँ ये देव बालक महराज अंधकासुर से क्या बाताय करना चाहता है? महराज को सुचित करता हूं अजया हूँ जान पड़ता है कि देवताओं को सत बुद्धी आ गई है इसलिए शमा प्रस्ताओं लेकर इस बालक को भेजाए आने दो से उचित है महराज सुनो आने दो उस बालक को जाओ मालक जाओ चलिए मुषद जी पिताश्री आशा है गणे सुरक्षित होगा देलताओं ने अपनी और से शान्ती प्रस्ताओं भेजा है किन्तु हमने तो उन के लिए कोछ और ही प्रबंद किया है विरोधी कितना भी अधर्मी कियो न हो उसे भी धर्म के मार पर लोटने का अंतिम अवसर अवश्य देना चाहिए कर दो तोो जान्यों सर्णते अरिए कर दो लिंगे कि